आज शाद्ध्य अभ्यास को दुस्रो चर्चा गर्छू मौनता मौनता फुरुवक अभ्यास मौनता भने को ध्यान नहीं हो ध्यान भन्दा और को चीज होईन मौनता आमी साध्धान भासामा नोबलनुलाई चुच्चा अभशनुलाई मौनता भन्दा भन्दा यह होईन मौनता बाणी इंद्रियसंगा मुख्य सम्मंद चाई नहीं यो गौन सम्मंद चा यह सोत हरी इंद्रियसंगा गौन सम्मंद चा नहीं तर मुख्य सम्मंद मौनता आखा संगा नई छा जा सरी ध्यान को सम्मंद पनी आखा संगा नई हमें मख्यरुप मा जोडने गर छों आखा बंद कई नूलाई यो बाहिरी इन्द्रियेगा त्रूपले बान्न खोजेको हूं यो इन्रियेग द्रूपले ध्यान मा आखा महत्त पुनाच्छ, मौन्ता मा पने आखा महत्त पुनाच्छ, यो सालहन भाच्छ मा नबोलनुलाई मौन्ता बनेंचे यो गलत हो, मौनतार ध्यान योटी साधना हो अब मौनता हामिले ध्यान बन्दपने अज बाहरी रूप मा हेर ने भाय खुले यो अज रोचक्छ किना के मौनता मा आखा खुल्ला हुन्छ, वा आखा मध्यम हुन्छ ध्यान मा आखा बन्दपने मौनता मा आखा खुल्ला हुन्छ या मध्यम हुन्छ इसो तो आखा मध्यम मा बनाऊनो ने मौनता को चरम इस्थिति हो मध्यम मा आउदा ने मौनता लाक्ष मौनता को चरम इस्थिति बन्द ध्यान मा जे हो मौनता मा पनी वही नहीं हो अब आखा खोल्नू रा आखा बन्दपनुमा जे फरक्ष इस्थिति एक इस्थिति में जाने हो तरब बाहिर्या बेभारिक रूपमा अनुभब को रूपमा थोरे फरक्ष जब हमें मौनता साधना द्वारा तेस्थिति में जाने हो ता हामरू बेभारिक महोल परिपक्क बन्च बेभारिक महोल जब हमें ध्यान द्वारा तेस्मुक्त इस्थिति मां जान्छों ता हमरू आन्तरिक महोल परिपक्क बन्च इद दुबही परिपक्कता उतिने महत्य पुनाच आखा लाई बंद गड़ी हामें अंधकार मां चन स्वयम को इस्थिति लाई आर्जन गर्छों रभ बाहिर सबई इंद्रिय को द्वार खुल भाहर पनी फेरिति स्वांतस्लाई हामी पाउं छाउं तो यहान बेभारिक्ता को सम्बंद जोडिन छेयो छुड़ दैन् जब बेभारिक्ता को सम्बंद नतोरी कना इंद्रिय गत्रूपली नतोरी कना जब यह माउंता साधना बंद छो तो इसको महत्यो ठूलो छो फेरि माउंता पनी ध्यान आई हो ध्यान सानो छो यो ठूलो छो भनेको होई हेवटेई हो तर यह वेभारिक्ता लाई जोड़ दै जोड़े रही तो इस्थिति माउं इस्थित रहाने भाएको ले इसको महत्यो ठूलो भाएको माउंतामा अरू ध्यान मज्ये हुन्छा माउंतामा पनी उस्ते हुन्छा आशन फरक रहला हमें स्थिर जालाई नहीं जोड़ें छाओं आखा को मध्येस्ट ता जहां समग्रता समेड़ सांखाले एक मा फस्ताइन एक मा रहां दाइन समग्रमा रहां जोड़ें पूरा खुल्णू न पूरा बंध हुन्ध मध्येम इस्थिति जहां हामरो तेस्रु आखा सक्रिये हुन्छा एस इस्थिति जब हामरो तेस्रु आखा सक्रिये हुन्छा तब बाही रखो रभीत रखो चुन समंध कम मध्येमा रहां जोँ तै यही नहीं पूर्ण आवस्था हो ज्ञान रभ्य वहार अस्थित्तो रयो रूप जगत सार रयो रूप जगत दुबै लाई तोटा परकिर्यामा ल्याओ छों संतुलन नहीं सबै फंदा उत्तम अवस्था हो तक्ति संतुलन बंदाच विज्ञान बंदाच अत्हा ध्यान साधना अतेंत महत्य पुर्णा छों तो इसको लागी हमिले बाहिरी आशन जुन्सुके होश ठोरे सान अभ्यास होश या लाम अभ्यास होश लाम अभ्यास को लागी अलिकते व्यवस्थित आशन चाहें छों तर सान अभ्यास हमें उभियर अपने गर्ना सक्छों रज्जुन्सुति आशन मा बसीर पने गर्ना सक्छों संपुन इंद्रिय लाई छोड़नो नहीं हो यहां सम्हालनू परनी पनी इंद्रिय छाई ना आखापनी छाई आखालाय पनी छोड़न नहीं हो आखालाय सम्हालेर पनी मंदा बंदे आखालाय मद्धेमाली आय पचि त्यो छोड़ें छ आखाला हामी पूरा खोलें उपनी त्यों सम्हाली नज एसले हेर नू पर्छ सम्हालिन गर्थ हामीं हेर्चों एस द्वारा एसलाई उपयोग गर्दे हामीं बाहिर रूपलाई हेर्चों तो जब मध्येमा बन्चा आखा मध्येम बन्चा तो यो छोड्ष सम्हालिन शंतु लणको इस्तिती रहन्च नचच नू नशंभालीन यो मध्येममा रहन्च तो एसलाई छोड्यको भन्ण पनी बन्चαι उन्च सम्हालीनु संगपनी छा छोर नु संगपनी छा पर्टोन न्यूटोन रए इलेक्टोन को अब पर्माणुमा जोन संबंधा छा यहां पनी बाहिरा फित्रा रा मद्धे यही संबंधा बनने हुँ तो यह मुक्ता स्थिति हो यह मद्धे स्थिति तो यह मद्धे स्थिति को अभ्यास हमें गर्ना सकें इसलाइ लाम अभ्यास जारी राखें वने ग्यान लाए बेभार मां रा बेभार लाए ग्यान मां लीर जाना अजशक्च्यम बन्छां अफेस्त बन्छां यो मौन ताले नहीं ग्यान लाए बेभार मां बेभार लाए ग्यान मां देखताच यो बही ग्यानिक आखा हो मौन ता आज़ुकु लाए यह तेदे वसंद्ट बन्छां नहीं नहीं यह भो